नमस्कार आप देखरें न्यूस फोर नेशन और मैं स्वाती पांड़े आपके साथ 2024 में होने वाले लोक सभाचुनाव को कुछ महीने ही शेस है ऐसे में जहां देश भर की तमाम राजनितिक दल तमाम पॉलिटिकल पार्टी जोर शोर से तयारियों में जुटी हुई है पक्ष हो या विपक्ष एक दुसरे पर वार और पलटवार करने का एक मौका नहीं छोड़ है एक दूसरे पर को challenge करने का एक मौका नहीं छोड़ हैं एक दूसरे को सिकस्त देने का और पलटपठनी देने का एक मौका नहीं छोड़ने हैं ऐसे में जहां चुनाव को ले करके अब महौल सेट हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ बता दे कि तमाम जो सर्वे करने वाली टीम जो है वो भी एक्टिव हो गई है पॉलिटिकल सर्वे करने वाली टीम जो है वो एक्टिव हो चुकी है और इस बार यानि इस 2024 के लोग सभा च जनता का मिजाज क्या है जनता का मूड क्या है इस पॉलिटिकल सर्वे के जरीए आईए जानते हैं बिहार में लोकसभा की 40 सीटे हैं 2019 की बात करे तो जद्यों और बीजेपी ने 49 सीटों पर जीत दर्ज की थी उस समय सीम नितीरिश कुमार भारतिय जनता पार्टी के साथ थे अकेले बीजेपी को 17 तो वहीं जद्यों को 16 सीट मिली थी लोजपा ने 6 सीटों पर जीत दर्ज की थी आरजडी के खाते में एक भी सीट नहीं गई थी वहीं कॉंग्रेस ने एक सीट पर जीत दर्ज की थी अब इस बार जब नितीरिश कुमार महागटबंधन के साथ हैं तो किसके खाते में कितनी सीटे जाएगी इसको लेकर अलग-अलग सर्वे भी कराय जा रहे हैं हम दो सर्वे आपके सामने रखने जा रहे हैं बता दे कि पिछले महीने जुलाई में ही सर्वे हुआ था TNN सर्वे और CNX सर्वे में नतीजे कुछ ऐसे सामने आए एक बात साफ है कि महागटबंधन को फायदा हो रहा है कुछ सर्वे करानी वाली टीम ने लोगों से पूछा कि आज लोग सबाद चुनाव हुए तो बिहार में किस पार्टी को कितनी सीट मिल सकती है इसी तरह का सवाल कुछ और तीम जो सर्वे करवाने वाली टीम है उन्होंने भी लोगों से पूछा अब दोनों की आकड़े अलग-अलग समझाते हैं आपको हम पहली जो सर्वे की टीम है उसके अकॉर्डिंग बताएं तो महागडबंधन को 16 से 18 सीट मिल सकती है इंडिये को 22 से 24 सीटे मिल सकती है अन्हे को सुर्ण सीटे मिलने की संभावना है अगर हम टीम B के सर्वे की बात करें तो आरजडी को 7 सीट मिल सकती है BJP को 20 सीट मिल रही है नतीश की पाटी जद्यू को 7 सीट कॉंग्रेश को 2 सीट मिल रही है वही अगर हम लोजपा राम विलास की बात करें तो उसे 2 सीट RLJP यानि पारस गुठ की अगर बात करेng तो उसे 1 सीट और हम की अगर बात करें तो उसे भी एक सिट मिल रही है यानि टीम A के सर्वे के हिसाब से इन्डिये को 24 सिट जबकि 16 सिटे महागडबंधन को जाती दिख रही है और टीम B के अगर हम बात करें तो उसके अकॉर्डिंग महागडबंधन को 16 से 18 सिटे दी गई है और NDA को 22 सिद्धी गई है, दोनों सर्वे में कुछ मिलते जूलते आकड़े सामने आए हैं तो देखिए सर्वे करने वाली टीम के आकड़ों के हिसाब से समझे तो महागट बंधन को NDA पठखणी दे सकता है महागट बंधन के लिए 2024 का लोग सबाचुनाव एक चुनौती के रूप में उतर सकता है तो चलिए फिलाल तो इस ख़वर में पस इतना है और भी वीडियोज और अपडेट्स के लिए आप देखते हैं